Hello Friends, Welcome to Education Adda आज हम एक नया टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है Method to Find LCM of Fractions तो हम इस वीडियो में सिखेंगे कि हम LCM Fractions का कैसे निकाल सकते हैं तो Friends, आपको पता ही होगा कि Fractions जो होते हैं वो P upon Q के फॉर्म में होते हैं जहां पे P हमारा numerator होता है और Q हमारा denominator होता है और denominator कभी भी 0 नहीं हो सकता मतलब Q कभी 0 नहीं हो सकता For example, 5 upon 7, 6 upon 6, 6 upon 7, 9 upon 8 ये सब क्या हैं? ये सब हमारे fractions हैं तो ये जो topic है वो बहुत ही important है स्कूल वालों के लिए भी और जो government exams की preparation कर रहे हैं उनके लिए भी खास करके व्यापम के exams, railway के exams, SSC के exams इन सब exams में इससे काफी बार question पूछा जाता है तो चलिए start करते हैं तो पहले question में लिखा है कि हमें LCM निकालना है किसका 14 upon 6, 2 upon 9, 4 upon 15 का अब जैसे normal numbers हुआ करते थे तो हम different methods यूज करके उनका LCM निकाल लेते थे लेकिन अब हमें किसका fractions का LCM निकालना है तो इसकी एक trick होती है अगर आप इसको समझ जाएंगे तो बहुत यह असानी से ऐसे question कर पाएंगे तो इसकी trick यह होती है कि जब भी हम fractions का LCM निकालेंगे तो हमें एक formula यूज करना है वो formula होता है LCM of numerator upon SCF of denominator तो friends जैसे कि हमने पिछले कुछ वीडियोस में LCM और SCF की different different method सीख ली थी तो आप इसको निकालने के लिए कोई भी method यूज कर दखते हैं जो आपको easy लगती हो तो यहाँ पे हम क्या करेंगे जैसे 14 upon 6, 2 upon 9, 4 upon 15 में 14, 2, 4 यह सब क्या है numerator है जिसका हम LCM निकालेंगे और 6, 9 और 15 जो हमारे denominator है उसका हम SCF निकालेंगे जैसे कि आप यहाँ देख रहोंगे कि मैंने 14, 2, 4 का जो LCM निकाला है वो मैंने long division method से निकाला है तो long division method में होता क्या है हमें सब numbers को एक साथ solve करना होता है तो जब आप solve करेंगे तो जो आपको 14, 2, 4 का LCM मिलेगा वो मिलेगा 28 और जैसे कि आप यहाँ देख रहोंगे कि मैंने 6, 9 और 15 का SCF निकाला है तो जैसे यहाँ तीन number दिये हुए है तो SCF यहाँ पर मैंने जो निकाला है वो long division method से निकाला है वो कैसे निकालेंगे सबसे पहले आप 6 और 9 का SCF निकालेंगे long division से जैसे कि मैंने यहाँ पर निकाला है तो यहाँ पर जो आपको SCF मिलेगा 3 मिलेगा लेकिन अभी 15 रह गया है तो यहां first two numbers का जो SCF मिलेगा उसका SCF हम third numbers निकालेंगे मतलब first two numbers जो थे हमारे 6 और 9 उसका SCF क्या था 3 अब इस 3 और 15 का अलग से SCF निकलेगा तो इस 3 और 15 का SCF के निकला 3 मतलब जो हमारा final SCF 6, 9 और 15 का आएगा वो आएगा, क्या आएगा वो? 3 आएगा ओके, फिर से मैं बता दूँ जब तीन number का SCF निकला जाता है तो सबसे पहले आप क्या करें? आपको सबसे पहले first two numbers का SCF निकलना होता है उसका जो result आता है ना उसको all last number को लेके फिर से SCF निकलना होता है तो वो हमारा होता है final SCF तो यहाँ पे 6, 9 और 15 का final SCF क्या आया है final SCF आया है 3 तो यहाँ पे जैसे मैंने formula में लिखा था LCM of fraction equals to LCM of numerator upon SCF of denominator तो हमारा LCM क्या आया? 28 यहाँ देखिए LCM हमरा 28 आया और SCF क्या आया? 3 तो हमारा जो final answer आएगा वो आएगा 28 upon 3 तो बहुत ही simple था अभी आपको कठे लग रहा होगा लेकिन अब जब आप questions करेंगे तो बहुत ही easy लगेगा चलिए एक और question discuss करते है यहाँ पे हमें निकालना है SCF of 27 upon 6 4 upon 20 8 upon 9 तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा? numerator का LCM और SCF का sorry, denominator का SCF निकालना होगा तो जैसे कि यहाँ पे है मैंने long division methods फिर से LCM निकाला है तीनों नमबर को एक सार लेके तो मेरा जो LCM आया वो आया 216 आपको सब factors को क्या करना होता है आकरी में? multiply करना होता है तो जो LCM आयेगा वो आयेगा से तो आपको वो SCF final क्या मिलेगा? 1 मिलेगा ओके तो friends मैं आपको बताना चाहता हूँ कि SCF और LCM दोनों long division methods से काफी आसानी से निकाले जा सकते हैं तो मैं आपको बोलूँगा कि आप exams में इसी method को prefer करें जिससे आपको time बचाने में आसानी जाएगी तो यहाँ पे मेरा जो SCF आ चुका है वो आया है 1 और जो LCM आया है वो आया है 216 तो आपको यहाँ बस रख देना है तो यहाँ पे answer आएगा 216 upon 1 जो कि हमारा LCM उगा किसका 27 upon 6 4 upon 20 8 upon 9 इसका हमारा LCM जो आएगा वो आएगा 216 upon 1 तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हमने 2 questions discuss किये हैं मुझे लगता आपको अच्छे समन में आ गया होंगे और अगर आपको इसके बावजूर कोई doubt आता है तो प्लीज मुझे comment box में बताइए ताकि मैं और अच्छे questions लाज़कूँ जिससे आपका पूरक clear हो जाए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए comment कीजिए subscribe कीजिए और share कीजिए thank you friends thank you for watching my video